देश के बारह राज्य सूखे की चपेट में हैं। खासतौर पर महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ जैसे राज्य जो लगातार कई सालों से सूखे की मार झेल रहे हैं। ऐसे में अब इस समस्या से निपटने के लिए केंद्र सरकार खास योजना पर विचार कर रही है। आसमान से बरसती आग, तपती धरती, प्यासे खेत और सूख चुके नल, ये आलम देश के बारह राज्यों का है जो इस वक्त भीषण सूखे की चपेट में है। हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि इसे सोलह साल की सबसे बुरी दशा बताया जा रहा है। अगर स्थिति ऐसे ही रही तो आने वाले वक्त में हालात और भी ज्यादा खराब हो सकते हैं। केंद्र सरकार की रिपोर्ट के मुताबिक देश की एक चौथाई आबादी यानी तैंतीस करोड़ लोग सूखे की चपेट में हैं। दो सौ छप्पन जिले भीषण सूखे से जूझ रहे हैं। केंद्र सरकार ने स्वराज अभियान की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में ये रिपोर्ट पेश की। ऐसे में अब केंद्र सरकार सूखे से निपटने के लिए एक नया कानून बनाने पर विचार कर रही है। वाटर रिसोर्स और river development secretary Shashi Shekhar ने बताया है
सरकार वाटर मैनेजमेंट के नए तौर तरीके बनाने का प्लान कर रही है। सरकार किसानों को ड्रिप इरिगेशन के लिए फंड देगी। साथ ही ग्राउंड वाटर के ज़्यादा दोहन के लिए पेनल्टी लगाई जाएगी। इसके लिए एक मॉडल वाटर लॉ बनाया जाएगा।
शेखर ने बताया है कि अगले पंद्रह दिनों के अंदर मॉडल लॉ तैयार कर लिया जाएगा। इस मॉडल लॉ के तहत जिन इलाकों को पानी की कमी के चलते डार्क जोन डिक्लेयर किया गया है, वहां पानी के इस्तेमाल की सीमा तय होगी। डार्क जोन में कुएं की खुदाई और इलेक्ट्रिक पंपों को रेगुलेट किया जाएगा। नदियों के प्रबंधन पर भी ध्यान दिया जाएगा। संकट से निपटने के लिए ड्रिप इरिगेशन पर ध्यान दिया जाएगा। सरफेस वाटर की तुलना में ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल किया जाएगा। मॉडल लॉ का फ्रेमवर्क बनाकर केंद्र सरकार राज्य सरकार को देगी, जिसे मानना या न मानना राज्य सरकार पर निर्भर होगा। शेखर ने बताया है कि इस फॉर्मूले के साथ किसानों को जागरूक किया जाएगा कि पानी का कितनी मात्रा में इस्तेमाल किया जाए। वहीं अब उम्मीद जताई जा रही है कि साल के अंत तक कैबिनेट इस पर मोहर लगा सकती है। जिस तरह से देश में सूखे के हालात बने हुए हैं, उसे देखते हुए ऐसे कानून का आना एक अच्छा कदम साबित हो सकता है, क्योंकि इससे पानी के संरक्षण पर पूरा जोर रहेगा और अगर पानी संरक्षित होगा तो सूखे जैसे हालातों से भी निपटना आसान हो जाएगा।